दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने मोबाइल में वायरस क्लीनर एप्लीकेशन को आप कैसे use कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी अपने मोबाइल को क्लीन करना चाहते हो, बूस्ट करना चाहते हो, या फिर आप अपने मोबाइल में बहुत सारे स्टोरेज है फालतू के यहाँ पर जो है फाइल्स पड़ी है, जंक फाइल पड़ी है, तो उसे जो है वायरस क्लीनर एप्लीकेशन की मदद से आप अपने मोबाइल को रिफ्रेश कर सकते हो, आप अपने मोबाइल के सारे जंक्स फाइल को जो है डिलीट कर सकते हो। तो यहाँ पर आपके जो है फ़ोन की सिक्योरिटी के भी बहुत ही कमाल का एप्लीकेशन है। तो अगर आप जानना चाहते हो कि virus cleaner phone security application को कैसे use करें तो आज की इस वीडियो को आप पूरा देखना। यहाँ पर इस एप्लीकेशन को सबसे पहले प्ले स्टोर से आपको इसे डाउनलोड कर लेना, वायरस क्लीनर सर्च करना है और ये एप्लीकेशन आ जाएगा। और यहाँ पर इस एप्लीकेशन की वन करोड़ प्लस डाउनलोडिंग कंप्लीट है। इस एप्लीकेशन की मदद से आप अपने फ़ोन को जो है प्रोटेक्ट कर सकते हो, वायरस अटैक से प्रोटेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर आपको ऐप लॉक का भी ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ पर आप अपने मोबाइल में ऐप लॉक लगा सकते हो, पैटर्न पिन लॉक लगा सकते हो, फिंगरप्रिंट लॉक लगा सकते हो। और इसके बाद आपके मोबाइल में कोई जंक फाइल रहती है तो वो यहाँ से आप अपने मोबाइल से डिलीट कर सकते हो। फ़ोन बूस्टर यानी फ़ोन को बूस्ट कर सकते हो। यहाँ पर आपको CPU cooler, file manager, notification clean का ऑप्शन मिल रहा है। तो इसे डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपको इसे ओपन करना है। इससे पहले गाइज अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको इसे ओपन करने के बाद स्टार्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपके मोबाइल की स्कैनिंग आपको स्टार्ट हो जाएगी। आपको गाइज यहाँ पर कुछ टाइम वेट करना है, आपका मोबाइल कम्प्लीटली यहाँ पर क्लीन हो जाएगा, यहाँ पर जो है स्कैन हो जाएगा। आपको यहाँ पर जो भी जंक फाइल रहेगी वो यहाँ पर शो करिए, थर्टी एट जंक फाइल यहाँ पर शो कर रही है, तो आपको क्लीन पर क्लिक करना और वो जो है फाइल क्लीन हो जाएगी, आपके मोबाइल से रिमूव हो जाएगी। जो भी जंक फाइल रहती है, वायरस वाली फाइल रहती है, वो कुछ काम की नहीं होती, वो आपके मोबाइल से रिमूव हो जाएगी और आपका मोबाइल जो है बूस्ट हो जाएगा, क्लीन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको कुछ टाइम वेट करना है, इस तरीके से इसे कम्प्लीटली यहाँ पर जंक फाइल को कंप्लीट होने देना है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देखते हो इस तरीके से यहाँ पर ये शो कर रहा है, जो भी फालतू की फाइल्स है वो यहाँ पर शो कर रही है, तो आपको डिलीट करने के लिए क्लीन पर क्लिक करना है। क्लीन पर क्लिक करते हुए वो फालतू की जंक फाइल यहाँ पर डिलीट हो जाएगी और आपका मोबाइल कम्प्लीटली यहाँ पर बूस्ट हो जाएगा। और इसके बाद यहाँ पर कुछ ऐड शो होगी तो आपको ऊपर से ऐड को क्लोज़ कर लेना है। तो यहाँ पर आप देखते हो ऊपर की ओर कट ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से ऐड को कट करना है। और यहाँ पर आप देखते हो हमारा मोबाइल कम्प्लीटली यहाँ पर बूस्ट हो चुका है, जंक फाइल यहाँ पर क्लीन हो चुकी है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको नीचे की ओर आना और यहाँ पर आपको और भी बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। जैसे आपके मोबाइल की सारी जो है यहाँ पर सिक्योरिटी, यहाँ पर जो सभी चीज़ें हैं वो यहाँ पर आपको जो है कम्प्लीटली देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बूस्ट का ऑप्शन मिल रहा है। तो यहाँ पर आप रैम यूजेज रजिस्टर सेवेंटी फोर परसेंट और यहाँ पर अगर आप अपने मोबाइल की जो है रैम को अगर आप बूस्ट करना चाहते हो तो बूस्ट पर क्लिक करके उसे आप बूस्ट कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर आपकी मोबाइल की जो भी मेन मेन सेटिंग्स है उन्हें यहाँ पर आप जो है बूस्ट कर सकते हो।
तो यहाँ पर इसे आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हो। और इसके बाद यहाँ से बैक आने के बाद गाइज़ यहाँ पर कुछ इस तरीके से ये जो एप्लीकेशन का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको जो है मोबाइल को कम्प्लीटली स्कैन करने के लिए आपको जो है स्कैन ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसके बाद आपका मोबाइल कम्प्लीटली यहाँ पर स्कैन होना स्टार्ट हो जाएगा। आपको कुछ टाइम वेट करना और आपका पूरा फ़ोन जो है स्कैन हो जाएगा और आपके मोबाइल में कोई वायरस प्रॉब्लम रहेगी तो वो यहाँ पर जो है डिटेक्ट हो जाएगी। उसके बाद यहाँ से इस फाइल उस फाइल को आप जो है हटा पाओगे। सो गाइस आप देख सकते हो कम्प्लीटली यहाँ पर मोबाइल जो है स्कैन हो चुका है। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर मोबाइल की जो है नोटिफिकेशन स्कैन का भी ऑप्शन मिल रहा है, तो यहाँ पर क्लीन नाउ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपके मोबाइल का सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर एंटीवायरस की नोटिफिकेशन एक्सेस को अलाउ करना है, आपको कुछ टाइम वेट करना है, यहाँ पर आठ से दस सेकेंड वेट करना और यहाँ पर आपको ओके ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर जैसे गाइज आप ओके ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो इसकी यहाँ पर क्लीनिंग स्टार्ट हो जाएगी। और इसके बाद यहाँ पर कुछ ऐसी जो है फालतू की नोटिफिकेशन यहाँ से डिलीट ऑल पर क्लिक करके यहाँ से डिलीट हो जाएगी। तो गाइज़ कुछ इस तरीके से आप अपने मोबाइल में इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हो। और गाइज़ इस एप्लीकेशन को यूज़ करके आप अपने मोबाइल की जंक फाइल, फालतू की फाइल जो है आप अपने मोबाइल से डिलीट कर सकते हो, जो आपके मोबाइल में कुछ काम की नहीं है उन्हें आप अपने मोबाइल से रिमूव कर सकते हो। और यहाँ पर फ़ोन बूस्ट का ऑप्शन मिल रहा है, तो इनेबल ऑप्शन पर क्लिक करके इसको भी यहाँ से इनेबल कर देना है, जिससे कि आपका मोबाइल का सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, आपका मोबाइल स्कैन हो जाएगा। और यहाँ पर स्कैन होने के बाद आपके मोबाइल की फालतू की फाइल्स रहेगी, जो वायरस वगैरह वगैरह रहेंगे वो भी क्लीन हो जाएगा। और आपका मोबाइल अगर हैंग करता होगा तो वो भी यहाँ पर जो है अभी जो है क्लीन करने के बाद आपका मोबाइल अच्छे से रन करेगा, अच्छे से चलेगा। तो गाइस कुछ इस तरीके से आप अपने मोबाइल में इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हो और इस एप्लीकेशन को यूज़ करके आप अपने मोबाइल को जो है वायरस फ्री कर सकते हो, जंक फाइल फ्री कर सकते हो। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर देना।